आइए शुरू करते हैं rearrangement of terms in series का ये पांचवा लेक्चर। अब तक जो भी हम पढ़ाए हैं उसको आप ज़रूर पढ़ लीजिए, वीडियो को सुन लीजिए। अगर अब तक पढ़ाई हुई सारी बात आप समझ लिए हैं तो आगे भी आपको समझ में आएगा। Rearrangement of terms in the following conditionally convergent series. Conditionally convergent series 1 minus 1 plus 1 by 2 minus 1 by 2 plus 1 by 3 minus 1 by 3 plus so on ad infinitum. Infinite series है, हाँ सीरीज बोले तो infinite series, ad infinitum up to infinity. तो इसके पहले हम बहुत कुछ आपको बताए समझाए। मोटा मोटा बात ये था, मोटी मोटी बात ये थी कि एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट सीरीज में कोई भी रीअरेंजमेंट हम कर दें उसका सम चेंज नहीं होता, लेकिन कंडीशनली कन्वर्जेंट सीरीज में हम रीअरेंज करके यानी डिरेंजमेंट की मदद से हम सम को बदल सकते हैं। अब बहुत सारी कंडीशनली कन्वर्जेंट सीरीज हैं, बहुत सारे रीअरेंजमेंट भी हो सकते हैं, छेड़छाड़। तो इसमें सिर्फ आपको देखना है, पढ़ना है एक इस कंडीशनली कन्वर्जेंट सीरीज में रीअरेंजमेंट, वो भी खास प्रकार से, और एक दूसरा है वो अगले वीडियो में हो सकता है हम आपको पढ़ाएं, नहीं तो अगले के अगले जैसा भी होगा। This series is conditionally convergent, ये हम आपको बता चुके हैं। ये खुद तो कन्वर्जेंट है लेकिन इसका जो पीटीएस है, करस्पॉन्डिंग पीटीएस, वो डाइवर्जेंट है। तो अब इसमें हम रीअरेंजमेंट करने जा रहे हैं। नंबर एक, to rearrange the conditionally convergent series 1 minus 1 plus 1 by 2 minus 1 by 2 plus 1 by 3 minus 1 by 3 plus so on in such a way that its sum is log 2. Given series 1 minus 1 plus 1 by 2 minus 1 by 2 plus 1 by 3 minus 1 by 3 plus 1 by 4 minus 1 by 4 plus 1 by 5 minus 1 by 5 plus 1 by 6 minus 1 by 6 plus so on. Derangement या कहिए डिरेंज्ड सीरीज। अब हम सीरीज को डिरेंज करने जा रहे हैं। Taking two positive and one negative terms successively, the deranged series is two positive terms लीजिए, फिर एक नेगेटिव, फिर अगला टू पॉजिटिव एक नेगेटिव, फिर अगले दो पॉजिटिव और एक नेगेटिव, ऐसे आप लेते चलो। तो दो पॉजिटिव उठाइए, एक दो, one plus one by two और एक नेगेटिव, ये रहा माइनस वन। फिर अगले दो पॉजिटिव उठाएँ, अगले दो पॉजिटिव, ये हो गया, ये हो गया, ये, ये है, plus one by three plus one by four, और फिर निगेटिव वाले का अगला माइनस वन लिए थे, माइनस वन के बाद अगला निगेटिव कौन है, माइनस वन बाई टू है, तो ये हो गया minus one by two. Next two positive terms लीजिए, पॉजिटिव टर्म्स कहाँ तक ले चुके हैं हम, वन बाई फोर तक, इसके बाद पॉजिटिव आएगा वन बाई फाइव और one by six, plus one by five plus one by six, फिर negative, negative minus one by two के बाद नेगेटिव है ये minus one by three, minus one by three, और क्या लिया हमने वन बाई फाइव और वन बाई सिक्स, ऐसे ही लिखते चले जाएँगे। तो ये तीन तीन का एक पैटर्न है जो रिपीट करता चलेगा, repeated pattern of three terms. अब हम इसको सम करने जा रहे हैं, सम अप करने जा रहे हैं, और सम करके हम दिखाएँगे कि इसका सम जो है लॉग, लॉग कितना आएगा, लॉग टू आएगा। हाँ, तो लॉग टू सम लाने के लिए टू पॉजिटिव वन नेगेटिव, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि आप अंतर्यामी थोड़ी हैं, कैसे जान जाएँगे।
Now S three हम निकालेंगे। एस थ्री माने sum of first three terms. S three को मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ एस थ्री डॉट वन, क्यों लिख रहा हूँ मैं अभी बताता हूँ। तो S three sum of three terms कितना आएगा, देखो ये ये कैंसिल हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा, वन बाई टू। फिर हम एस सिक्स लेंगे। अब एक, एक पैटर्न और लिया ना, एस सिक्स को हम लिख दे रहे हैं एस थ्री डॉट टू, और एस सिक्स कितना आएगा देखो भैया, एक तो वन कैंसिल हो जाएगा, दूसरे वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा, बचेगा one by three plus one by four, one by three plus one by four. फिर हम एस नाइन जिसे एस थ्री डॉट थ्री लिख दें नाइन को, और देखें फिर अगले तीन लीजिए तो one by three one by three और कट गया, अब क्या बचा one by four one by five one by six, one by four plus one by five plus one by six. ये सिलसिला हम जारी रखेंगे। और ये जो सीक्वेंस बन रहा है इसका एनथ टर्म क्या होगा, आइए विचार करें, एंड सो ऑन। तो कितना होगा दिख रहा ना आपको, S three N which is written as S three dot N, three dot one, three dot two, three dot three, three dot N. इस पैटर्न को जरा हमें देखना पड़ेगा। अगर यहां वन लिखा है तो इसमें एक टर्म है, वन टर्म। अगर यहां टू लिखा है तो यहां टू टर्म्स हैं। अगर यहां थ्री लिखा है तो इसमें थ्री टर्म्स हैं। इसका मतलब इसमें कितने टर्म्स लिखने होंगे, एन टर्म्स। वो एन टर्म्स कौन होंगे, कैसे लिखे जाएंगे, अब उन्हें देखिए। अब देखो अगर यहाँ वन लिखा है तो यहाँ टू आ गया है और एक टर्म है, यहाँ टू है तो यहाँ थ्री आ गया है और थ्री के बाद फिर फोर आ गया है, यहाँ थ्री है तो फिर फोर से शुरू है ना, फोर फिर फाइव फिर सिक्स। तो एन वाले में कहाँ शुरू होगा, यहाँ एन प्लस वन होगा, फिर यहाँ एन प्लस टू होगा, फिर कहाँ तक, एन प्लस एन तक। और कितने टर्म्स हो जाएंगे, एन टर्म्स। और सभी में ऊपर क्या होगा, वन, ये रहा। तो ये जो मैं ऐसे लिखा था ना इनको, उसके पीछे कारण था पैटर्न को ऑब्जर्व करना, क्योंकि पैटर्न होगा तभी आप एनथ टर्म जनरल टर्म लिख पाएंगे। अगर पैटर्न शुरू में नहीं है तो नहीं लिख सकते। इसके बाद इसकी हम लिमिट लेंगे, और ये सम है तो सम की लिमिट लेनी है। This is sigma one upon N plus R, R varies from one to N. Limit लीजिए, Limit n tends to infinity S three n equal to limit n tends to infinity sigma r varies from 1 to n 1 upon n plus r is equal to limit n tends to infinity sigma r varies from 1 to n 1 upon 1 plus r by n और into 1 upon n. देखो, this is limit of a sum as n tends to infinity. This is limit of a sum as n tends to infinity. और ऐसी लिमिट हम डेफिनेट इंटीग्रल की मदद से निकालते हैं। इसकी ट्रेनिंग B.Sc फर्स्ट ईयर में दी जाती है। पहले सिलेबस में हुआ करता था, अब नहीं है, लेकिन फिर भी हम सीक्वेंस पढ़ाते समय लिमिट निकालने के कई तरीके सिखाते हैं, उसमें से एक तरीका ये भी है, लिमिट बाय डेफिनेट इंटीग्रल। तो इसमें होता क्या है कि पहले जो भी ये है इसको सिग्मा में लिखिए आप, इसके बाद इसमें से कुछ कॉमन वॉमन करके ऐसा करिए कि वन अपॉन एन अलग हो जाए और जो बचे वो आर बाई एन का फंक्शन हो जाए। ऐसे ऐसा ऐसा प्रेजेंटेशन हो जाए। कैसा प्रेजेंटेशन हो जाए? Limit n tends to infinity sigma r varies from a to phi of n, where a is any constant, phi of n is a function of n, और ये बचे f of r by n और वन बाई एन। ऐसा सबसे पहले हम इस सम की लिमिट को ऐसे बनाते हैं और फिर ये रिड्यूस कर जाता है, चेंज हो जाता है डेफिनेट इंटीग्रल से डेफिनेट इंटीग्रल। देखो इतने हिस्से की जगह पे हम ये चीज लगाते हैं, है ना, और लिमिट क्या लेंगे, एल टू एम। एल क्या है, एम क्या है, बताता हूं अभी। आर बाई एन की जगह एक्स रखते हैं तो हो जाएगा f of x. One by n की जगह डी एक्स रखते हैं तो हो जाएगा d by d x. What is L? L is limit n tends to infinity a by n, and m is limit n tends to infinity phi of n by n. ध्यान से देखिएगा, ए बाई एन क्या चीज़ है, ये आर की फर्स्ट वैल्यू, आर की फर्स्ट वैल्यू जो भी है, माना ए है तो ए बाई एन करके लिमिट ले लेंगे। ये क्या चीज़ है, आर की लास्ट वैल्यू, लास्ट टर्म में आर की वैल्यू, आर की लास्ट वैल्यू में एन से डिवाइड करेंगे, जो आएगा उसकी लिमिट ले लेंगे। तो वही क्रिया यहाँ पे आप करें। This will be limit लोअर लिमिट क्या होगा, एल न लिख करके हम वही उसका अर्थ ही लिख दे रहे हैं। Limit n tends to infinity, r की पहली वैल्यू वन अपॉन एन, ऊपर होगा limit n tends to infinity, r की आखिरी value last value n upon n, और ये देखो आर बाई एन का फंक्शन है तो जाएगा one upon one plus x and d x equal to integral, ये लिमिट जीरो हो गई, ये लिमिट वन हो गई, zero to one, one upon one plus x d x equal to very simple integration log of one plus x under the limits zero to one, one रखिएगा तो ये हो जाएगा लॉग टू, और जीरो रखने से लॉग वन आएगा, लॉग वन जीरो होता है। ये तरीका है इसका। मुझे लगता है आपके समझ में आया होगा। जो कुछ कसर रह गया है एक अरेंजमेंट और देखिए, फिर समझ में बिल्कुल ही आ जाएगा। Number two, to rearrange the series, to rearrange the conditionally convergent series, convergent को हम शॉर्ट में सीजीटी लिख दे रहे हैं, एग्जाम में आप मत लिखिएगा। Convergent series one minus one plus one by two minus one by two plus one by three minus one by three plus so on in such a way that the sum is log three. पिछले में लॉग टू था, इसमें लॉग थ्री है। तो जब लॉग टू था तो हमने two positive and one negative term successively लिया था। जब सम हमें लॉग थ्री लाना है तो हम क्या करेंगे, three positive and one negative terms successively लेना है। ऐसे ही इसको आप जनरलाइज भी कर सकते हो। अगर हम four positive one negative terms ले लें तो सम लॉग फोर आएगा। और भी तरीके से अगर आप करना चाहें तो करके देखिएगा, इतने पॉजिटिव इतने नेगेटिव लें, देखो क्या होता है। आप मैच्योर्ड बच्चे हैं, खुद करके देखिए। Given series One minus one plus one by two minus one by two plus one by three minus one by three plus one by four minus one by four plus one by five minus one by five plus one by six minus one by six plus one by seven minus one by seven plus one by eight minus one by eight plus one by nine minus one by nine plus so on. यहाँ तक लिख दिए और जरूरत होगी तो और समझ लिया जाएगा। Deranged series, deranged series taking three positive and one negative terms successively, the deranged series is, शुरू तीन पॉजिटिव लीजिए तो एक पॉजिटिव, दो पॉजिटिव, तीन पॉजिटिव, यानी कि one plus one by two plus one by three और एक निगेटिव माइनस वन, एक पैकेट बन गया। अब वन बाई थ्री पॉजिटिव के बाद फिर one by four plus one by five plus one by six और माइनस वन निगेटिव के बाद minus one by two negative. तो कहाँ तक हम लोग पहुँचे? वन बाई सिक्स तक। फोर हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया। नेक्स्ट पैकेट, एक पैकेट और बनाइए। पॉजिटिव टर्म वन बाई सिक्स तक आप लोग चुक-, लिख चुके हैं, तो हो जाएगा one by seven plus one by eight plus one by nine, और निगेटिव टर्म आप माइनस वन बाई टू तक लिख चुके हैं, तो इसके बाद निगेटिव टर्म होगा माइनस वन बाई थ्री। तो ये निगेटिव हो गया और पॉजिटिव हो गया one by seven, one by eight, one by nine. चलो मेरा अंदाजा सही निकला, वन बाई नाइन तक काम आ गया, प्लस सो ऑन। अब इसको हम सम अप करेंगे। तो वही देखो, इसमें जो पैटर्न है ना, चार चार टर्म्स का पैटर्न है, चार चार टर्म्स के पैटर्न बन रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, एस फोर निकालेंगे, एस एट निकालेंगे, एस ट्वेल्व निकालेंगे, एस फोर एन निकालेंगे, फिर उसकी लिमिट निकालेंगे। हाँ, पिछले क्वेश्चन में देखो अभी याद आ रहा है, एक चीज़ और हमें बता देना था। हम लोग निकाले थे limit n tends to infinity S three n equal to log two. तो क्या यही total sum of the series होगा?
एस थ्री एन माने sum of first three n terms, और एन टेंड्स टू इन्फिनिटी कर दिया तो थ्री इंटू इन्फिनिटी हो जाएगा, थ्री इंटू इन्फिनिटी माने इन्फिनिटी, तो sum of infinite number of terms माने total sum of the series. तो इसमें एक लाइन और लास्ट में बढ़ा देना था, दैट इज एस, एस माने total sum equal to log two. अब की बार ये लिखेंगे हम लोग पूरा पूरा। Let us start. S four जिसे हम लिखते रहे S four dot one equal to, शुरू के फोर टर्म्स का सम वन और वन कैंसिल होगा, आएगा one by two plus one by three. Number of terms two, two terms. हमें दो प्रकार के पैटर्न देखने हैं, एक नंबर ऑफ टर्म्स क्या आ रहे हैं और टर्म्स कौन कौन से आ रहे हैं। फिर हम दूसरे पैटर्न तक आएंगे तो कुल हो जाएंगे एट टर्म्स, एस एट जिसे हम लिख रहे हैं एस फोर डॉट टू। अब यहां से यहां तक जब ऐड करोगे देखो वन बाई टू और कैंसिल हो जाएगा और बचेगा वन बाई थ्री से लेके वन बाई सिक्स तक, ऐसे one by three plus one by four plus one by five plus one by six. कितने टर्म्स हैं? फोर टर्म्स हैं, यानी टू इंटू टू टर्म्स। एक पैटर्न और लीजिए, S twelve which is S four dot three equal to, अब देखिए आप one by three one by three cancel हो जाएगा और बचेगा कहाँ से, वन बाई फोर से शुरू करेंगे, one by four five six seven eight nine, one by four plus one by five plus one by six plus one by seven plus one by eight plus one by nine, one two three four five six, six. यानी देखो ये one into two terms, two into two terms, three into two terms, three into two terms, ये पैटर्न ऑब्जर्व करने के लिए सब व्यवस्था बना रहा है एंड सो ऑन। इस सीक्वेंस का एनथ टर्म क्या आएगा, four dot one, four dot two, four dot three, यानी कि S four n which is S four dot n equal to. तो पहले तो हम शुरू स्टार्ट ले लें, कहाँ से शुरू होगा। अगर यहाँ वन है तो टू से शुरू है, टू है तो थ्री से शुरू है, थ्री है तो फोर से शुरू है, तो एन है तो कहाँ से शुरू होगा, एन प्लस वन से। उसके बाद डिनोमिनेटर में एक एक बढ़ते जाना है डिनोमिनेटर में ना, तो one upon one n plus one plus one upon n plus two plus one upon n plus three plus so on. कितने टर्म्स लिखें, यहाँ वन है तो टू टर्म्स, टू है तो two into two terms, three है तो three into two terms, n है तो एन इंटू टू टर्म्स, माने two n terms. Two n terms लिखिए। टू एन टर्म्स में पहले में यहाँ वन है, दूसरे में दो है, तीसरे में तीन, तो टू एन में टू एन होगा, एन प्लस टू एन। यहाँ लिखिए टू एन टर्म्स ऐसा। और बस अब डेफिनेट इंटीग्रल वाला रूट पकड़ लीजिए, equal to sigma one upon n plus r, r varies from one to two n. पहले में देखो आर की जगह वन है और आखिरी में एन की जगह टू एन है। फिर नीचे से हम क्या करें, एन को हटाएं तो ये हो जाएगा sigma r varies from one to two n one upon one plus r by n और इंटू वन अपॉन एन। और अब limit implies that limit n tends to infinity S four n equals to limit n tends to infinity sigma r varies from 1 to 2n 1 upon 1 plus r by n 1 by n। ऐसा ये r by n का फंक्शन हो गया, 1 बाई एन अलग हो गया, और ये आप देख ही रहे हैं, तो ये इंटीग्रल में कन्वर्ट होगा। इंटीग्रल r by n की जगह x तो हो जाएगा 1 upon one plus x, 1 by n की जगह डी एक्स, और लिमिट कैसे चेंज करते हैं वो मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ। Limit limit n tends to infinity, r की पहली वैल्यू वन अपॉन एन, ऊपर की limit upper limit, limit n tends to infinity, r की last value two n upon n equal to integral zero to two one upon one plus x d x. बाकी आपको दिख रहा है ना सब, आंसर दिखने लगा होगा, फिलहाल मैं ठीक से लिख दे रहा हूं। This implies that total sum लिख दूं ना, एस फोर एन माने sum of first four n terms, और जब एन टेंड्स टू इन्फिनिटी कर दीजिएगा तो ये एस इन्फिनिटी हो जाएगा ना। एस इन्फिनिटी माने इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स का सम, माने पूरे सीरीज का सम। सीरीज में कितने टर्म्स हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स। तो इसका जो भावार्थ है वो यही है, S equal to log of one plus x और लिमिट जीरो टू टू, टू रखने से लॉग थ्री आएगा ना, और जीरो रखने से लॉग वन जो कि जीरो होता है, तो ये हो गया लॉग थ्री।
यही प्रॉब्लम्स पॉपुलर प्रॉब्लम्स है, उन्हीं की मदद से मैंने आपको इसको सिखाया कि जो कंडीशनल कन्वर्जेंट सीरीज है one minus one plus one by two minus one by two plus one by three minus one by three plus one, उसको हम कैसे डिरेंज करें कि सम लॉग टू आ जाए, कैसे डिरेंज करें कि सम लॉग थ्री आ जाए। लॉग टू सम पाने के लिए हम two positive and one negative terms का पैटर्न सक्सेसिवली लेते जाएंगे। लॉग थ्री सम पाने के लिए three positive and one negative terms का एक पैटर्न हम बार बार लेते जाएंगे सक्सेसिवली। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Thank you very much.